एक बार की बात है किसी जंगल में रूबी नामकी एक दुश्च चुडल रहती थी रूबी की आदथ दूसरी चुडलों के मुकाबले बहुत ही कतर्नाक थी वो इच्छादारी नागिनों को मार कर खाया करती थी इस तरहा एक दिन रूबी चुडेल किसी नागिन की तलाश में भटक रही थी तब ही वो एक गुफा के पास पोहन जाती है गुफा के सामने एक इच्छाधारी नागिन अपने छोटे बच्चे के साथ खेल रही थी नागिन के बच्चे को देख रूबी चुडल बहुत खुश होती है उसके बाद रूबी चुडल नागिन की गुफा पर नजर रखने लगती है फिर दोपेर होते ही इच्छाधारी नागिन खाना लेने गुफा से बाहर चली जाती है ये अच्छा मौका है इच्छाधारी नागिन के वापस आने से पहले मुझे किसी भी तरह उसकी बच्चे को पकड़ना होगा लेकिन रूबी चुडल जैसे ही गुफा के सामनी पोहुँचती है कि तभी अचानक वहाँ आग जलनी लगती है ये देख रूबी चुडल डर कर हट जाती है लगता है वो इच्छाधारी नागिन है उसने अपने बच्चे के रक्षा के लिए यहाँ कोई जादू करा है अब मैं गुफा के अंदर नहीं जा सकती मुझे किसी भी तरह नागिन के बच्चे को गुफा के बाहर बुलाना होगा उसके बाद रूबी चुडल एक सुन्दर औरत का रूप दारन कर लेती है और अपनी शक्ती से वहाँ धेर सारी आइस्क्रिम प्रकट कर देती है अब इस आइस्क्रिम के जरिये मैं नागिन के बच्चे को गुफा के बाहर बुला सकती हूँ फिर रूबी चुडल जोर जोर से आवास लगानी लगती है आइस्क्रिम ले लो थंडी थंडी मीठी मीठी आइस्क्रिम ले लो आईस्क्रीम की बात सुनकर नागिन का बच्चा गुफा के दर्वाजे के पास आ जाता है आईस्क्रीम वाली आंटी मुझे आईस्क्रीम बहुत पसंद है जल्दी से आप मुझे देर सारी आईस्क्रीम दे दीजिए हाँ हाँ बेटा मैं तुम्हें पेट भर आइसक्रिम खिलाऊंगी जल्दी से बाहर आजाओ मेरे पास इतना कहेकर चुडैल उसे धेर सारी रंग भी रंगी आइसक्रिम दिखाने लगती है इच्षाधारी नागिन का बच्चा दोड़ता हुआ चुडैल के पास आ जाता है फिर अगले ही पल रूबी चुडैल अपने असली रूप में आ जाती है और उस बच्चे को को लेकर अपने घर चली जाती है तबी रूबी चुडैल की बेहन नताशा चुडैल उस नागिन के बच्चे को देखकर हैरान रह जाती है रूबी आखिर तु नागिन के छोटे बच्चे को यहां क्यों लेकर आई है तुझे तो पता है के मुझे नागिनों का मास खाना कितना पसंद है इसलिए मैं नागिन के बच्चे को पकड़ कर यहां ले आई हूँ कल सुबा के नाश्टे में मैं इसे मार कर खाने वाली हूँ तूने तो बेरहमी की हत कर दी रूबी आखिर इस छोटे मासुम बच्चे को मार कर तुझे क्या मिलेगा इसकी बिचारी मा बहुत परिशान हो रही होगी मैं तो कहती हूँ तू इसे छोड़ दे देख नाश्टा तू अपने काम से काम रख मैं इसे नहीं छोड़ने वाली इतना कहे कर रूबी नागिन के बच्चे को लेकर अपने कमरे में चली जाती है रात होते ही नागिन का बच्चा अपनी मा को याद करके दुखी होकर रोने लगता है नाश्टा चुडैल से नागिन के बच्चे का दुख देखा नहीं जाता और वो चुपके से उसे आजाद करके घर से बाहर ले जाती है तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं है बेटा मैं अभी तुम्हें तुम्हारी मा के पास पहुंचा दूंगी उसकी बाद नाश्टा चुडैल नागिन के बच्चे को लेकर वहाँ से भागनी लगती है लेकिन तभी रूबी चुडैल की नीन खुल जाती है और वो नाटाशा का पीछा करते हुए उसे पकड़ लेती है फिर रूबी चुडैल अपनी बालों में लगा जादूई खंजर निकाल लेती है जब देखो तब तु हल वक्त मेरे काम में टांगड आती है आज तुझे मार कर मैं तेरा किसा ही खतम कर दूँगी अरे रूबी तु इतनी बेरहम कैसे हो सकती है आकर मैं तेरी बेहन हूँ तु अच्छी तरह जानती है कि मैं कितनी बुरी हूँ सिर्फ अपना फाइदा देखती हूँ तुझे मार कर मुझे जरा भी अफसोस नहीं होगा इतना कहकर रूबी चुड़ल अपनी बेहन को मारने के लिए आगे बढ़ती है लेकिन तबी वहाँ इच्छाधारी नागिन अपनी पूंच लंबी करके रूबी चुड़ल को पूरी तरह जकर लेती है उसके बाद नागिन रूबी का सर एक बड़े फत्तर के उपर पटक देती है अरे नताशा मुझे बचा वरना ये नागिन मेरी जान ले लेगी तेरी जैसी धोके बाज और मतलबी बहन के साथ ऐसा ही होना चाहिए मैं तुझे नहीं बचाने वाली इस तरहां धोके बाज और बेरहम रूबी चुड़ेल का अंत हो जाता है उसके बाद इच्छादारी नागिन नताशा चुड़ेल का शुक्रिया दा कर अपने बच्चे को लेकर वापस अपनी गुफा में चली जाती है बहुत पुरानी बात है शैतानपुर में नीलम नाम की एक चुड़ेल रहती थी नीलम के दोनों हाथ सोने से बने थे साथी उसके दोनों हाथों से ढेर सारे सोने के सिक्के भी बाहर निकलते थे नीलम अपनी शक्ती का इस्तमाल हमेशा जंगल के आसपास रहने वाले गरीब लोगों की मदद के लिए किया करती थी नीलम तेरी इस तरहा इंसानों के बीच जाना ठीक नहीं है सबी इंसान एक जैसे नहीं होते इंसानों में आधे से ज्यादा लोग लाल्ची और दोके बास होते हैं तेरी सच्चाई की आदत एक दिन तुझे बड़ी मुसीबत में फसादेगी नहीं आनिता चुडैल मैं तुमारी बात से सहमत नहीं हूँ मेरा मानना है कि अगर हम अच्छे काम करते हैं तो हमें उसका फल भी अच्छा ही मिलता है और सारी बुराईयां हमसे दूर रहती हैं इसलिए मैं लोगों की भलाई का काम मरते दम तक करती रहूंगी इतना कहकर नीलम चुडैल हवा में उरती हुई वहां से चली जाती है थोड़ी देर के बाद नीलम चुडैल एक नदी के पास पहुंच जाती है उस नदी के किनारे एक लड़की आत्मा हत्या करनी के लिए खड़ी थी अरे ये क्या लगता है ये लड़की यहां अपने जीवन का अंत करने आई है मुझे तुरन जाकर इसे बचाना होगा उसके बाद नीलम चुडैल लड़की के पास पहुंच जाती है आखिर तुमें ऐसी क्या परेशानी है कि जो तुम आत्मा हत्या करने आ गई मेरी सास बहुत लालची है वो मुझे अपने माईके से धेर सारे पैसे लाने के लिए परिशान करती है इतना ही नहीं वो रोज गरम चिम्टे से मेरे हाथों को जलाती है अपने सास की अत्याचार से मैं तंग आ चुकी हूँ इसलिए मैंने आत्मा हत्या करने का फैसला किया है आत्मा हत्या करना पाप है तुम चंता मत करो मैं तुमारी सारी परिशानी दूर कर दूँगी उसके बाद नीलम चुड़ल अपने हातों से वहां धेर सारे सोने के सिके निकालने लगती है देखते ही देखते वहां धेर सारे सोने के सिके जमा हो जाती है अब तुम इन सोने के सिकों के जरीए अपनी लालची सास को अपने शारों पर नचा सकती हो आज के बाद तुम्हारी सास दुम हिलाती हुई तुम्हारे आगे पिचे घुमेगी अरे वाई ये तो तुमने कमाल कर दिया एक ही जटके में मेरी सारी परिशानी दूर हो गई तुमारा बहुत बहुत शुक्रिया चुडल जी सच में तुम बहुत अच्छी हो उसके बाद वो लड़की सारे सोने के सिक्के लेकर अपने घर चली जाती है उस दुखी लड़की की मदद करके नीरम चुड़ेल को बहुत खुशी होती है इस तरह एक दिन नीरम चुड़ेल एक गाउं की ओर जा रही थी तबी रास्ते में कुवें के पास उसे दो लड़कियां रोती हुई दिखाई देती है क्या हुआ तुम दोनों यहां बैटकर क्यों रो रही हो हमारा छोटा भाई इस गहरे कुवे के अंदर गिर गया है अगर जल्दी से उसे बाहर नहीं निकाला गया तो इसकी मोद हो जाएगी जिन्ता मत करो मैं अभी कुवे के अंदर उतर कर तुमारे भाई को बाहर ले आती हूँ इतना कहे कर नीलम चुड़ेल कुवे के पास पोहन जाती है लेकिन तबी वो दोनों लड़कियां पीछे से धका देकर चुड़ेल को कुवे के अंदर गिरा देती है फिर वो दोनों लड़कियां जोर जोर से हसने लगती है चल जल्दी से मा को फोन करके बता दे कि हमने नीलम चुड़ेल को पकड़ लिया है ये सुनकर नीलम समझ जाती है कि उसके साथ धोका हुआ है ज्यादा खुशोने के जरूरत नहीं है मैं अभी बाहर निकल कर तुम दोनों को सबक सिखाऊंगी लेकिन तब ही वो दोनों लड़कियां कोवे के अंदर एक जादोई रसी फैंग देती है और अगले ही पल वो जादोई रसी नीलम चुड़ेल को पूरी तरह जकर लेती है तब ही वहाँ उन दोनों लड़कियों की तांतरिक मा पोहन जाती है शबाश मेरी लड़कियों तुमने इस चुड़ेल को कबजे में लेकर बहुत बड़ा काम किया है अब मैं चुड़ेल के दोनों सोने के जादी हाथों को काट कर तुम दोनों के शरीर में जोड़ कर तुमें शक्तिशाली बना दूँगी इतना कहकर तांत्रिक औरत अपनी तलवार बाहर निकाल लेती है लेकिन तब ही वहाँ नीलम की सहेली अनीता चुड़ेल आ जाती है अनीता चुड़ेल उन तीनों की आँखों में भूध्या मिर्ष डाल देती है जिसे वो तीनों दर्द के मारे तड़पने लगते हैं हाई मा मर गई रे मेरी आंग जल रही है अरे कोई पानी दो अरे कोई मुझे बच जाओ इस चुड़ेल की सहेली तो बहुत खतरनाक है हमें इसे नहीं जीत पाएंगे चलो भागो यहां से फिर वो तीनों डर के वहां से भाग जाते हैं उसके बाद आनीता नीलम चुड़ेल की रसियां काट कर उसे आज़ाद कर देती है देख लिया ना नीलम मैंने तुझे कहा थाना कि सभी इंसान एक जैसे नहीं होते इसलिए आज के बाद तो कभी किसी इंसान पर इस तरह आँख मोन कर भरोसा मत करना हाँ तो ने सही कहा आज के बाद मैं ऐसी गलती दुबारा नहीं करूंगी फिर दोनों सहेलियां वापस अपने जंगल चली जाती है उस दिन के बाद से नीलम चुरैल पूरी तरह सतर खो जाती है तो आपने देखा दोस्तों इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है के लोगों की मदद करना अच्छी बात है लेकिन दुन्या में सच्चे और धोके बांस दोनों तरह के लोग पाए जाती है इसलिए हमें हमेशा सतर करना चाहिए अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी हो तो जरूर लाइक करें और हमारे चानल को सबस्क्राइब भी कर लें और हमें दोस्तों हमें कमेंट करके जरूर बताना किया आपको कहानी कैसी लगी